गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Dr.Vandana Ankodia, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। बच्चों, पिछले वीडियो में हमने अल्कोहल को किस तरह से बनाया जाता है इसके बारे में पढ़ा था। आज हम इसके भौतिक और रासायनिक गुणों के बारे में पढ़ेंगे। इसके भौतिक गुण ये हैं, निम्नतर अल्कोहल सामान्यतया द्रव होते हैं तथा पानी में ये विलय होते हैं। और यदि हम उच्चतर अल्कोहल की बात करें जो कि कार्बन ट्वेल्व से अधिक नंबर वाले होते हैं, तो वो रंगहीन ठोस होते हैं और जो जो उनका अणुभार बढ़ता जाता है उनके पानी में जो विलेयता है, जो सॉल्युबिलिटी है, वो कम होती जाती है। कार्बन परमाणु की संख्या बढ़ने के साथ में अल्कोहल के यदि हम गलनांक और क्वथनांक की बात करें तो वो बढ़ते हैं और संगत अल्कोहल एल्केनों की तुलना में भी बच्चों इनके जो अल्कोहल है उनके क्वथनांक बहुत ज़्यादा उच्च होते हैं। और ये किस वजह से होते हैं? अब अल्कोहल में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बंधन। हाइड्रोक्सी समूह अत्यधिक ध्रुवित होने के कारण हाइड्रोजन बंध बनाने के लिए सक्षम होता है और आपका जो हाइड्रोक्सी समूह में हाइड्रोजन पर यदि आंशिक धनावेश और ऑक्सीजन पर यदि आंशिक ऋणावेश आ जाए बच्चों, तो क्या होगा, वहाँ पर हाइड्रोजन बंध बनेगा। यदि हम इसो, इसे परिभाषित करें तो हम दूसरे शब्दों में बोलेंगे, किसी अणु के ध्रुवीय हाइड्रोजन परमाणु और उसी अणु अथवा किसी अन्य अणु के ऋण विद्युतीय परमाणु के मध्य के स्थिर वैद्युत आकर्षण बल को हम हाइड्रोजन बंध कहते हैं। बच्चों, हाइड्रोजन बंध को डॉटेड लाइन से दिखाया जाता है। आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है, उस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है और आपका यहाँ ऑक्सीजन है, उस पर पार्शियली नेगेटिव चार्ज है। जो डॉटेड लाइन है वो इंडिकेट कर रही है हाइड्रोजन बॉन्ड को। अब हाइड्रोजन बंध बच्चों सामान्यतः दुर्बल होता है सहसंयोजक बंध की अपेक्षा। और यदि हम इनकी एनर्जी का डिफरेंस देखें तो जो आपका वांडरवाल बल है उसकी जो एक किलो कैलोरी पर मोल होती है, बंध को तोड़ने के लिए हमें इतनी ऊर्जा देने की ज़रूरत पड़ती है, मगर हमें हाइड्रोजन बंध के लिए पाँच किलो कैलोरी पर मोल की ऊर्जा देने की आवश्यकता पड़ती है। वहीं यदि हम कार्बन कार्बन बंध की बात करें तो 59 किलो कैलोरी पर मोल एनर्जी देनी पड़ेगी। और यदि हम OH की बात करें, OH की जो बंधन ऊर्जा होती है वो 110 किलो कैलोरी पर मोल होती है। अब बच्चों, उच्चतर अल्कोहल में हाइड्रोकार्बन का जो भाग होता है वह उसकी जल में विलयता कम हो जाती है, क्योंकि उच्चतर अल्कोहल में उपस्थित अल्कोहल एल्किल समूह का प्लस आई प्रभाव बढ़ता जाता है और इस प्लस आई प्रभाव के कारण OH समूह की ध्रुवीयता घट जाती है और इसी वजह से जो हाइड्रोजन बंध बनाने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है। और यही कारण है कि जो उच्चतर अल्कोहल्स होते हैं वो कम घुलनशील होते हैं। अब बच्चों बात आती है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रा की। यहाँ पर हमने दो स्पेक्ट्रा दिखाए हैं, अपन ने पहले भी I R पढ़ रखा है। तो आप ये देखिए कि यहाँ पर हमें OH की पीक नज़र आ रही है और यहाँ पर हमें OH की पीक नज़र आ रही है। अब यदि हम देखें तो आप यहाँ पर देखिए कि अल्कोहल का हाइड्रोक्सी समूह जो है OH तनन कंपन हमें 3650 से 3200 सेंटीमीटर इनवर्स के अराउंड मिलता है। इसी तरह से यदि हम CO की बात करें तो 1200 से 1000 सेंटीमीटर इनवर्स के अराउंड मिलता है। और बच्चों यहाँ पे हमने डिफरेंस लिया है एक एरोमेटिक अल्कोहल का और एक एलिफेटिक अल्कोहल का, तो आपको ये डिफरेंस भी स्पेक्ट्रा के अंदर देखने को मिलेगा। और हम पहले भी पिछले वीडियो में जब हमने आईआर पढ़ा था तो इसको बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। अब बात आती है केमिकल रिएक्शन की। तो अल्कोहल दो तरह की रिएक्शन देते हैं बच्चों। Reaction due to the cleavage of OH bond, यानी कि यदि OH बॉन्ड का टूटता है और दूसरी कंडीशन कब आ गई, reaction due to the cleavage of CO bond, यानी कि C और O के बीच का बॉन्ड, CO bond टूटेगा, उसकी हमें रिएक्शंस देखने को मिलेंगी। तो फर्स्ट अपन देखते हैं reaction due to the cleavage of OH bond. अब बात आती है कि जो आपका अल्कोहल है वो एसिडिक नेचर शो करता है, तो हमारी जो पहली रासायनिक अभिक्रिया है वो एसिडिक नेचर पे है। अल्कोहल दुर्बल अम्ल होते हैं। हाइड्रोक्सिल समूह में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन परमाणु एक सहसंयोजक बंध द्वारा जुड़ा रहता है। ऑक्सीजन परमाणु बहुत अधिक विद्युत ऋणी होने के कारण बंध युग्म के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं, जिसकी वजह से OH समूह से हाइड्रोजन प्रोटॉन के रूप में अलग हो जाता है और अल्कोहल विद्युत धनी धातुओं, जैसे विद्युत धनी धातुएं कौन कौन सी होगी, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, इनसे क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालता है। बच्चों यदि आपने प्रैक्टिकल करा है तो आपने बहुत अच्छे से देखा होगा कि जब हम फंक्शनल ग्रुप का टेस्ट करते हैं तो जो अल्कोहल होता है उसमें सोडियम पीस डालते हैं तो बुदबुदाहट के साथ रंगहीन गंधहीन गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस। तो आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर आपका सॉल्ट बन गया आर ओ एन ए, यानी सोडियम एल्कोक्साइड। अब यदि अल्कोहल की अम्लीयता को हम ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ इसकी अभिक्रिया दर्शाएं तो उसमें ये देखिए बच्चों कि प्राथमिक जो अल्कोहल होता है वो अधिक अम्लीय होगा, द्वितीयक उससे कम होगा और तृतीयक सबसे कम होता है। प्राथमिक से तृतीयक अल्कोहल की तरफ जाने पर एल्किल समूह की संख्या बढ़ती जाती है।
इसी अनुपात में प्लस आई प्रभाव भी बढ़ेगा बच्चों, और इस प्लस आई प्रभाव के बढ़ने से क्या होगा, ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज बहुत ज़्यादा आ जाएगा। और जैसे ही इसमें ये माइनस चार्ज ज़्यादा आ जाता है तो OH पे माइनस चार्ज का बहुत ज़्यादा आने से वो आसानी से प्रोटॉन नहीं निकालेगा, और इसी वजह से हमारा जो तृतीयक अल्कोहल होता है वो दुर्बल अम्ल होता है। अब यदि हम एस्टरीकरण की बात करें तो अल्कोहल को जब हम कार्बोक्सिलिक अम्लों के साथ इसकी अम्लीय उत्प्रेरक की उपस्थिति में इसको गर्म करें तो हमें एस्टर मिलते हैं। अब बच्चों यहाँ पर इसकी क्रियाविधि समझाई गई है। आप सबसे पहले देखिए, ये आपका एसिड है। एसिड सबसे पहले प्रोटोनेट होता है और आपको ये स्ट्रक्चर मिल रहा है। अब यहाँ पर हम अल्कोहल की इससे रिएक्शन कराएंगे तो आप ये देखिए अल्कोहल यहाँ कार्बन से जुड़ जाएगा और इस तरह का एक स्ट्रक्चर बनता है। यहाँ से एक वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा और उसके बाद में हमें एस्टर दिखाई देता है। अब बच्चों एस्टरीकरण में बात आती है कि क्लीवेज कहाँ हुआ है। हमने इसकी पूरी मैकेनिज्म तो समझ ली, अब ये समझना ज़रूर है कि जो ऑक्सीजन था तो H से जो क्लीवेज हुआ है वो किसके बीच में हुआ है, अल्कोहल में, यानी कि OH हुआ है, यहाँ से हुआ है या यहाँ से हुआ। अपन इसको समझने के लिए क्या किया गया कि एस्टरीकरण में अल्कोहल का जब OH बंध टूटता है न कि CO बंध टूटता है। वजह क्या है कि हमने 18 ऑक्सीजन आइसोटोप को लिया, ऑक्सीजन 18 को, और जब हमने बाद में जब हमारा प्रोडक्ट बना उसमें हमको ये पता लगा कि OH बंध नहीं न टूटकर CO बंध टूटता है और इसी वजह से जो ऑक्सीजन है हमारा वो एस्टर के यहाँ पे मिलता है। अब ईथर का सेकंड रिएक्शन आ गई हमारी, ईथर का निर्माण। जब अल्कोहल के सोडियम लवण एल्किल हैलाइड के साथ क्रिया करते हैं तो हमें ईथर मिलते हैं। बच्चों ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और इस इम्पॉर्टेंट क्यों है कि ये विलियमसन ईथर संश्लेषण है, नेम रिएक्शन है तो आपको ये पता होनी चाहिए, कई बार रिएक्शन पूछी जाती है। फोर्थ रिएक्शन है एसिड क्लोराइड व एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया। जब अल्कोहल को एसिड क्लोराइड व एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ हम गर्म करते हैं तो OH समूह के हाइड्रोजन के स्थान पर बच्चों एसिटिल ग्रुप हमारा ये जुड़ जाता है। यहाँ देखिए आप, हमें एस्टर मिल रहा है। अब बात आती है सल्फोनेट का निर्माण। जितने भी अल्कोहल होते हैं वो सल्फोनिल क्लोराइड के साथ क्रिया करके एल्किल सल्फोनेट बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एल्किल सल्फोनेट।
अब रिएक्शन आती है बच्चों सीओ बंध के विदलन द्वारा होने वाली अभिक्रियाएँ। तो फर्स्ट रिएक्शन है हाइड्रोजन हैलाइड के साथ। अल्कोहल हाइड्रोजन हैलाइड के साथ रिएक्शन करके बच्चों अल्काइल हैलाइड बनाते हैं। और यदि हम हाइड्रोजन हैलाइड की क्रियाशीलता देखें तो एच I सबसे ज़्यादा क्रियाशील है, उससे कम एच बी आर है और उससे कम एच सी एल है। इसी तरह से यदि हम रिएक्टिविटी देखें अल्कोहल की तो टर्शरी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, जबकि सेकेंडरी उससे कम है और प्राइमरी सबसे कम होता है। और ये जो डिफरेंस है वो हमें क्या है, ल्यूकस परीक्षण जब हम करते हैं तो वहाँ हमें इसकी क्षमता समझ में आती है और उसे समझने के लिए हमें एस एन वन और एस एन टू मैकेनिज्म को समझना पड़ेगा। बच्चों ये है हमारी एस एन वन रिएक्शन और आपकी जो एस एन वन रिएक्शन होती है वो बच्चों टर्शरी अल्कोहल में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। और उसकी वजह क्या है कि सबसे पहले यहाँ पर कार्बोकैटायन बनेगा, यानी सिंगल स्टेप मैकेनिज्म है। आपका जो ये अल्कोहल है ये प्रोटोनेट होगा और यहाँ से क्लीवेज होगा और हमें कार्बोकैटायन मिलेगा। ये कार्बोकैटायन बाद में एक्स से क्रिया करके हमें अल्काइल हैलाइड देता है। तो हमारी जो रेट ऑफ रिएक्शन है सिर्फ हमारा जो टर्शरी अल्कोहल है उस पर कंसंट्रेशन पर निर्भर करती है, इसे हम फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन कहते हैं। इसी वजह से एस का मतलब होगा सब्स्टिट्यूटेड, एन का मतलब हो गया न्यूक्लियोफिलिक और वन का मतलब हो गया यूनिमोलिकुलर रिएक्शन। ये आपने फर्स्ट ईयर में बहुत अच्छे से इसको डिटेल में पढ़ा है। अब बच्चों सेकेंडरी अल्कोहल भी यहाँ लिखा हुआ है। सेकेंडरी अल्कोहल में डिपेंड करता है कि जो हमारी सार, जो श्रृंखला है वो किस तरह की है और जो हमारा कार्बोकैटायन बना है उसकी स्टेबिलिटी कितनी है। इसी तरह से सेकेंड रिएक्शन है एस एन टू रिएक्शन, यानी सब्स्टिट्यूटेड न्यूक्लियोफिलिक बाईमोलिकुलर मैकेनिज्म है। इसमें बच्चों ये वन स्टेप मैकेनिज्म है, यानी कि ये आपके एच एक्स और अल्कोहल दोनों की सांद्रता पर आपकी रिएक्शन है वो निर्भर करती है। आपका फर्स्ट स्टेप में ये आपकी इंटरमीडिएट ट्रांजिशन स्टेट हमको मिलती है देखने को और हमें इससे ये अल्काइल हैलाइड हमें यहाँ पर मिलता है। अब सेकेंड रिएक्शन है बच्चों फास्फोरस हैलाइड से अभिक्रिया। अल्कोहल फास्फोरस ट्राइट या पेंटाक्लोराइड के साथ अभिक्रिया करके अल्काइल हैलाइड का निर्माण करते हैं। इसमें बच्चों H B R sorry P B R और P I five B reaction में पार्टिसिपेट करते हैं और हमें आयोडाइड के भी जो अल्काइल हैलाइड्स हैं, आयोडाइड और ब्रोमाइड के भी हमें अल्काइल हैलाइड्स देखने को मिलते हैं। अब एट रिएक्शन है आपकी थायोनिल क्लोराइड से अभिक्रिया। थायोनिल क्लोराइड के साथ भी अल्कोहल की अभिक्रिया से हमें अल्किल हैलाइड मिलता है और अभिक्रिया के प्रारंभ में बना क्लोरोसल्फाइड एस्टर वियोजित होकर उत्पाद बनाता है। यानी कि फर्स्ट आप रिएक्शन देखिए, ये आपका बना जो कि बाद में डिसॉल्व होके आर बी आर बनाता है।
अब आपका आता है डिहाइड्रेशन यानी निर्जलीकरण। निर्जलीकरण से हमें सब समझ में आ रहा है कि यहाँ पर आ, क्या निकलेगा, वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। और बच्चों जब भी निर्जलीकरण किया जाता है तो हम उसमें H two concentrate H two S O four को यूज़ करते हैं। तो देखिए या तो concentrate H two S O four या फिर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की प्रेजेंस में हम रिएक्शन करा रहे हैं, जब हीट करते हैं अल्कोहल को तो हमें यहाँ पर अल्कीन मिलती है। वन ब्यूटेनॉल में आप देखिए टू ब्यूटीन और वन ब्यूटीन हमें देखने को मिल रही है। इसी तरह हमें यदि टर्शरी अल्कोहल की बात करें तो भी हमें आइसोप्रोपीन देखने को, हमारा आइसोप्रोपीन हमें उत्पाद के रूप में मिलता है। अब बात बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, हॉफमन रिएक्शन। ये क्लोरोफॉर्म को सिंथेसिस में काम आती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, अक्सर ये आपके एग्जाम में पूछी जाती है। अल्कोहल जिसमें कि C S three C H O H समूह उपस्थित होता है वो क्षार की उपस्थिति में हेलोफॉर्म अभिक्रिया करता है। अब बच्चों इस रिएक्शन में आप ये देखिए कि C S three C S three C H O H reaction कर रहा है और आपका यहाँ पे क्लोरीन से रिएक्शन हो रही है। ये पूरे यहाँ पे C S three C L से रिप्लेस हो जाते हैं और यदि हम बेस की प्रेजेंस में रिएक्शन करते हैं तो हमें यहाँ पर हाइड्रोलिसिस करने पर हमें यहाँ पर क्लोरोफॉर्म देखने को मिलता है। अब प्राइमरी बच्चों, अब अभी हमने प्राइमरी भी पढ़ा, सेकेंडरी भी पढ़ा, टर्शरी। अब प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल को हम कैसे उनको में विभेद करेंगे, इसकी अलग अलग विधियां हैं। उसमें फर्स्ट है आपका ऑक्सीडेशन टेस्ट। यदि हम प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराते हैं तो हमें पहले एल्डिहाइड मिलता है और उसके बाद में फर्दर ऑक्सीडेशन कराने पर हमें एसिड मिलता है। इसी तरह से सेकेंडरी अल्कोहल में हमें पहले कीटोन मिलेगा और उसके बाद में हमें एसिड देखने को मिलेगा। और यदि हम तृतीयक अल्कोहल की यदि हम बात करें तो इसका ऑक्सीकरण बच्चों बहुत कठिनाई से होता है और प्रबल ऑक्सीकारक की उपस्थिति में ऑक्सीकरण करने पर हमें कम कार्बन परमाणु वाले कीटोन मिलते हैं जो बाद में उससे भी कम कार्बन श्रृंखला वाले एसिड में कन्वर्ट होते हैं। देखिए यहाँ पे फोर कार्बन एटम प्रेजेंट है, ये थ्री एक लॉस हो गया कार्बन का और यहाँ पर भी एक कार्बन का और लॉस यहाँ पर हो गया। अब आता है बच्चों डिहाइड्रेशन टेस्ट। प्राइमरी अल्कोहल का यदि डिहाइड्रेशन करें तो हमें एल्डिहाइड मिलता है, सेकेंडरी का करें तो कीटोन मिलता है और टर्शरी का करें तो हमें अल्कीन मिलता है। बच्चों प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक अल्कोहल की वाष्प को गर्म तांबे से प्रवाहित किया जाए तो हमें एल्डिहाइड, कीटोन, एल्कीन मिलते हैं, जिन्हें गुणात्मक परीक्षण के आधार पर अलग-अलग किया जा सकता है। अब इसका एक और इम्पॉर्टेंट टेस्ट है बच्चों, वह है विक्टर मेयर परीक्षण। ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है या हम इसको कहते हैं लाल, नीला एवं श्वेत अभिक्रिया।
इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तीन प्रकार के अल्कोहल को हम तीनों को लाल फास्फोरस आयोडीन के साथ क्रिया करते हैं और उनके संगत एल्किल हाइड्राइड बनते हैं। अब बच्चों इसमें देखिए आपने यहाँ प्राइमरी अल्कोहल को आप देखिए सबकी हम फास्फोरस आयोडाइड से रिएक्शन करा रहे हैं। उसके बाद जब A G N O three silver nitrate से रिएक्शन कराते हैं तो हमें प्रोडक्ट मिल रहा है। उसके बाद में आप देखिए हमें नाइट्रोसल एसिड मिल रहा है, यहाँ पे सूडो नाइट्रोसल सेकेंडरी से मिल रहा है, प्राइमरी टर्शरी से हमें कोई रिएक्शन नहीं रहती है और हमारा जो टोटल सॉल्यूशन कलरलेस रहता है। लेकिन यदि हम सेकेंडरी से जो सूडो नाइट्रोल मिला है उसमें यदि हम एनओएच डालते हैं तो हमें ब्लू कलर देखने को मिलता है। वहीं पर कोई सॉल्ट नहीं बना है, हमारा जो बिना सॉल्ट के ही हमें ब्लू कलर देखने को मिल रहा है। लेकिन जब यहाँ पर हम नाइट्रोलिक एसिड जो मिलता है हमारा, उसमें एनओएच डालने पर हमें सोडियम नाइट्रोलेट बनने के कारण रेड कलर मिलता है और इसी से हम पता लगा लेते हैं कि कौन सा हमारा प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी जो अल्कोहल है हम उसको आसानी से पता लगा सकते हैं। लास्ट हमारा आता है ल्यूकस टेस्ट। अल्कोहल की ल्यूकस अभिकर्मक, ल्यूकस अभिकर्मक क्या होता है बच्चों? सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एवं निर्जल Z N C L two का मिश्रण को हम ल्यूकस परीक्ष वो ल्यूकस अभिकर्मक कहते हैं कि यदि हम कमरे के ताप पर अभिक्रिया कराएँ तो संगत एल्किल क्लोराइड हमें देखने को मिलते हैं। संगत क्लोराइड इस अभिक्रिया में विलयशील नहीं होते हैं, इसलिए लूकस अभिकर्म में अल्कोहल डालने पर ये क्या दूधियापन आ जाता है। और यदि हम इनकी रिएक्टिविटी देखें तो थ्री डिग्री वाला सबसे तेज क्रियाशील होता है, उसके से कम दो डिग्री वाला होता है, उससे कम प्रथम यानी कि प्राइमरी अल्कोहल सबसे कम क्रियाशील होते हैं। यदि हम तृतीयक अल्कोहल का ल्यूकस अभिक्रम के साथ जो रिएक्शन होती है वो तुरंत एकदम दूधिया हो जाता है, जबकि द्वितीयक अल्कोहल में पाँच मिनट हमको लगते हैं उसके दूधिया होने में, और प्राइमरी यदि हम प्राइमरी अल्कोहल की बात करें तो उसको दूधिया होने में बच्चों आधा घंटे का समय लगता है। बच्चों ये तो बात हुई थी कि इनके रासायनिक गुणों की। अब अपन बात करते हैं कि यदि हम कन्वर्जन करें, यानी प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी में कन्वर्ट करना हो, या प्राइमरी से हमें टर्शरी अल्कोहल बनाना हो, या सेकेंडरी से हमें टर्शरी अल्कोहल बनाना हो, तो उनके अलग अलग प्रोसेसिंग है। अब यहाँ पर हमने फर्स्ट एग्जांपल लिया है वन प्रोपेनल की रिएक्शन हम पी सी एल फाइव और अल्कोहलिक के की प्रेजेंस में या फिर कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ four की प्रेजेंस में कराते हैं तो हमें प्रोपीन मिलती है, जिसकी एच आई से क्रिया कराने पर हमें टू आइडोप्रोपेन मिलता है, जो कि सिल्वर हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में प्रोपेनॉल देता है। इसी तरह से आप देखिए प्राइमरी से हमें टर्शरी बनाना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ four की प्रेजेंस में रिएक्शन करा के डिहाइड्रेशन हो रहा है बच्चों, यहाँ पे एल्कीन हमें मिल रही है, जिसको हम एच आई से रिएक्शन कराने पर हमें हैलाइड मिलता है, जो कि हाइड्रोलिसिस होकर हमें सेकेंडरी अल्कोहल देता है। और यदि हम इसका ऑक्सीडेशन करा दें तो ये कीटोन में परिवर्तित हो जाता है, और उसके बाद यदि हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन कराएँ और उसका हाइड्रोलिसिस करें तो हमें टर्शरी अल्कोहल भी देखने को मिलता है।
अब conversion to secondary alcohol into tertiary alcohol. यहाँ पर बच्चों देखिए टू पेपनल लिया है, हम इसका ऑक्सीडेशन करा रहे हैं K two C R two O seven की प्रेजेंस में, तो हमें कीटोन मिल रहा है। फिर इसकी हम ग्रिनार्ड रिएजेंट से अभिक्रिया कराते हैं तो हमें टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल मिलता है। इसी तरह से conversion of lower alcohol into a higher alcohol, यानी कि आर ओ एच की पी फास्फोरस आयोडाइड की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं तो हमें अल्का अल्काइल हैलाइड देखने को मिलता है। और फिर उसकी हम के सी एन से रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ से आई रिमूव निकल के सी एन जुड़ जाता है। इसका यदि हम हाइड्रोलिसिस कराएं तो हमें एसिड मिलता है जो कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से हमें प्राइमरी अल्कोहल देता है। जबकि यहाँ पे यदि हम इसकी रिएक्शन सोडियम और इथेनॉल की प्रेजेंस में इसका रिडक्शन कराएं तो हमें प्राइमरी अमीन मिलता है जो कि एच एन ओ टू से रिएक्शन करके हमें प्राइमरी अल्कोहल देता है। इसी तरह से conversion of higher alcohol into lower alcohol, इसमें बच्चों यहाँ देखिए आप कि हमने प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराया है तो हमें एल्डिहाइड मिला है। फर्दर ऑक्सीडेशन से हमने ऑक्सीडेशन में रिएक्शन देखी थी, हमें एसिड मिला है जिसका हाइड्रोलिसिस कराने पर हमें सॉल्ट मिलता है। और यदि हम सोडा लाइम से इसकी रिएक्शन कराएं तो हमें एल्केन मिलता है जो कि जिसकी कि सी एल से रिएक्शन कराने पर एसिटिल क्लोराइड मिलेगा हमें, सॉरी अल्किल क्लोराइड मिलेगा जो को हाइड्रोलिसिस करने पर हमें अल्कोहल देता है। बच्चों यहाँ पर एक कार्बन कम है, एटम कम है। अब इसी तरह से यहाँ पर देखिए वही ऑक्सीडेशन करा के आपने पहले एल्डिहाइड बनाया, एल्डिहाइड के बाद आपका एसिड बनाया, फिर यहाँ पर बच्चों डिफरेंस ये, वहाँ हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराई थी, यहाँ पर हम एन एच थ्री से रिएक्शन करा के इसका अमोनियम सॉल्ट बनाते हैं जो कि जिसमें से बच्चों हमें इससे अमाइड मिलता है गर्म करने पर, जो कि ब्रोमीन, बच्चों ये हाफमैन ब्रोमोएमाइड सिंथेसिस है। यहाँ हमें आर एन एच टू मिलता है जो कि एन ओ सी एल से रिएक्शन करा के अल्काइल हैलाइड बनाएगा जो एन ए ओ से रिएक्शन हाइड्रोलिसिस करने पर हमें अल्कोहल देता है। बच्चों यहाँ पर देखिए ये हाफमैन ब्रोमो एमाइड रिएक्शन है, ये नेम रिएक्शन है। तो बच्चों यहाँ पर हमने प्राइमरी अल्कोहल के रासायनिक गुण, उनके टेस्ट और उनमें मतलब कि प्राइमरी से सेकंड में कैसे कन्वर्जन होगा, सेकंड से टर्शरी कैसे बनाएंगे, या हम हायर अल्कोहल से लोअर अल्कोहल किस तरह से बनाएंगे, इनको पढ़ा। नेक्स्ट में हम डाईहाइड्रिक अल्कोहल के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।